हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम फ्रॉग का रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टडी करने जा रहे हैं। सबसे पहला पॉइंट कि फ्रॉग गिल्स से सांस कब लेता है। फ्रॉग अपने गलफड़ों का यानी कि गिल्स का यूज़ कब करता है? ओनली इन लार्वल स्टेज। जब फ्रॉग लार्वल स्टेज में होता है केवल तभी ये अपने गिल्स का इस्तेमाल करता है सांस लेने के लिए। और फ्रॉग की जो लार्वल स्टेज होती है, यानी कि जब बेबी फ्रॉग होता है, बिल्कुल लार्वल स्टेज होती है, स्टार्टिंग स्टेज, उस लार्वल स्टेज को बोलते हैं टेडपोल। तो आप बोल सकते हैं कि जब फ्रॉग टेडपोल स्टेज में होता है, जब फ्रॉग टेडपोल होता है तो वो यूज़ करता है अपने गिल्स का रेस्पिरेशन के लिए। सेकंड पॉइंट देखिए बच्चों, जब फ्रॉग वाटर के अंदर होता है, जब फ्रॉग पानी के अंदर होता है तो सांस कैसे लेता है? पानी के अंदर फ्रॉग अपनी स्किन का यूज़ करता है। जी हाँ बच्चों, पानी के अंदर जब फ्रॉग होता है तो वो यूज़ करता है अपनी स्किन का। और जब भी कोई भी ऑर्गेनिज्म स्किन का यूज़ करके रेस्पिरेशन करता है तो इस तरह के रेस्पिरेशन को बोलते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, क्योंकि क्यूटेनियस जो वर्ड है स्किन के लिए यूज़ होता है। सो क्यूटेनियस रेस्पिरेशन मतलब स्किन से सांस लेना। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, पानी के अंदर स्किन का यूज़ करता है, पानी के बाहर के क्या कैसे ये रेस्पिरेशन करता है? यानी कि जब ये लैंड पे होता है, जब ये ज़मीन पे होता है तो ये यूज़ करता है अपनी बकल कैविटी का। Let me right, जब ये ज़मीन पे होता है तो यूज़ करता है अपनी बकल कैविटी का और लंग्स का। बकल कैविटी और लंग्स का यूज़ करके ये लैंड पे, ज़मीन पे रेस्पिरेशन करता है। और जब लंग्स का यूज़ होता है तो इस तरह के रेस्पिरेशन को बोलते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन। लंग्स का यूज़ करके रेस्पिरेशन करना कहलाता है बच्चों पल्मोनरी रेस्पिरेशन, क्योंकि पल्मोन वर्ड जो है वो लंग्स के लिए यूज़ होता है। तो ये तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन तीनों में से किसी एक पॉइंट के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। I hope बच्चों आपने इनको नोट कर लिया है। अब चलिए फ्रॉग का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसका डायग्राम बनाते हैं फटाफट। ये मैंने माउथ रीजन और बकल कैविटी रीजन बना दिया। This is the tube which is extending forward. यहाँ से एक ट्यूब और निकलेगी जो ईसोफेगस के लिए होगी। This will be glottis. और ये बना देते हैं दो लंग्स। ये दो लंग्स बना दिए मैंने। ये ट्यूब है बच्चों, ये ईसोफेगस की ट्यूब है, यानी कि आप भोजन नली इसको बोल सकते हैं। This is oesophagus, food pipe.
चलिए ऊपर वाले पार्ट्स की भी नेमिंग करते हैं। ये है बच्चों नॉस्ट्रिल, यहीं से ये सांस लेता है। This is the mouth opening, और इसके जस्ट नीचे जो है ये वाला region, this is buccal cavity. उसके बाद ये ट्यूब आगे एक्सटेंड होती है, यहाँ से ऑक्सीजन एंटर करती हुई नीचे की तरफ जाती है। एक ट्यूब इसोफेगस की तरफ और दूसरा पार्ट जो है उसका स्टार्टिंग है ये ग्लोटिस। ग्लोटिस से जो ऑक्सीजन है वो अंदर एंटर करती है लंग्स में। तो चलो लंग्स का अंदर का पार्ट भी मैं ड्रॉ कर देता हूँ। तो ये एक रफ सा सरफेस आपको दिखाता हूँ ऐसे करके। बच्चों ये जो रफ सरफेस है दीज आर एल्वियोलाई. बनाते हैं एक बार कंप्लीट इसको। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट लंग्स। अब लेबलिंग कर देते हैं इसकी। So these two are lungs, और लंग्स के अंदर ये हमने दिखा दिए, ये सेक्शन हमने दिखा दिया, दिस इज एल्वियोलाई। और एल्वियोलाई के अंदर क्या होता है बच्चों? एल्वियोलाई के अंदर होता है gaseous exchange of oxygen and C O two. Alveoli में क्या होता है बच्चों? Gaseous exchange of oxygen and C O two. तो दैट्स इट बच्चों, बहुत ही सिंपल सा रेस्पिरेटरी सिस्टम का डायग्राम है ये फ्रॉग का। आई होप आपको समझ आ गया। So that's it, thank you so much.